Hello students, welcome to the MC study material channel. Last lecture में हमने पढ़ा था एल्गोरिदम के बारे में। आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे फ्लो चार्ट के बारे में। एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट सिमिलर है। एल्गोरिदम लिखने के बाद ही हम क्या करते हैं, फ्लो चार्ट बनाते हैं। ठीक है, तो फ्लो चार्ट क्या होता है वो देखते हैं। A flow chart is a diagrammatic representation of an algorithm. एक फ्लो चार्ट एल्गोरिदम का डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन होता है। एल्गोरिदम में हम क्या करते हैं, लिखते हैं, स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं, लेकिन उन्हीं स्टेप्स को जब हम डायग्रामेटिकली शो करते हैं उसी रिप्रेजेंटेशन को हम क्या बोलते हैं, flow chart. A flow chart can be helpful for both writing programs and explaining the program to others. एक फ्लो चार्ट हेल्पफुल होता है किसके लिए, प्रोग्राम को राइट करने के लिए भी और प्रोग्राम किसी दूसरे को समझाने के लिए भी, दोनों चीज़ों के लिए हेल्पफुल होता है। फ्लो चार्ट से हम इजीली समझा सकते हैं, फ्लो समझा सकते हैं प्रोग्राम का। Programmers often use it as a program planning tool to solve a program. जो भी प्रोग्रामर्स होते हैं, जो प्रोग्राम लिखते हैं, वो उस प्रोग्राम को सॉल्व करने के लिए इस फ्लो चार्ट को यूज़ करते हैं। कैसे? As a program planning tool. Program की जो प्लानिंग होती है उसका एक टूल है, प्रोग्राम प्लानिंग टूल है किसी प्रोग्राम को सॉल्व करने के लिए। पहले एल्गोरिदम लिख लिए, अब उसका फ्लो कैसे होगा वो कैसे बताया जाएगा, फ्लो चार्ट से। ठीक है, नाम से दिख रहा है फ्लो चार्ट, एक चार्ट बना रहे हैं मतलब डायग्रामेटिकली क्या करने के लिए, प्रोग्राम का फ्लो बताने के लिए। It makes use of symbols which are connected among them to indicate the flow of information and processing. ये क्या करता है, सिम्बॉल्स का यूज़ करता है, जो कि क्या होता है, कनेक्टेड होते हैं आपस में। सारे सिम्बॉल्स आपस में क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। क्यों कनेक्टेड होते हैं? To indicate the flow of information and processing, कि क्या प्रोसेसिंग हो रही है और जो इन्फॉर्मेशन का फ्लो है वो किस तरफ जा रहा है। ठीक है, डायरेक्शन बताते हैं। इसलिए हमने लिखा है to indicate the flow of information and processing, की इंफॉर्मेशन का फ्लो और जो प्रोसेसिंग है उसको इंडिकेट करता है, और ये सिम्बॉल्स आपस में कनेक्ट होते कनेक्टेड होते हैं। जो बेसिक सिम्बॉल्स है वो है basic symbols used in flow chart design. ये आपको दिख रहा है, ये सिम्बॉल्स है, ये हम यूज़ होते हैं फ्लो चार्ट बनाने में। ठीक है, जैसे फ्लो लाइन है, ठीक है, यही सिम्बॉल ये बताएगा किस तरफ फ्लो जा रहा है प्रोग्राम का। ओवल शेप है, स्टार्ट और स्टॉप के लिए यूज़ होता है। पैरेललोग्राम है, इनपुट आउटपुट के लिए होता है। रेक्टेंगल है, प्रोसेसिंग के लिए। डिसीजन सिम्बॉल है, ठीक है, ट्रू फॉल्स के लिए जब डिसीजन लेना है। कनेक्टर है, जब एक से ज़्यादा पेज पे हमारा प्रोग्राम जा रहा हो तो। देखते हैं हम इनके बारे में। सिम्बॉल, उनका पर्पस क्या है और डिस्क्रिप्शन। ठीक है, सिम्बॉल के नाम यही देख लेंगे हम। जैसे पहला सिम्बॉल है, ये एरो बनाया, ठीक है, और एरो में डायरेक्शन भी है, लाइन बनाई है और एरो डायरेक्शन है। इसका पर्पस क्या है, फ्लो का लाइन बताना है कि फ्लो किस तरफ जा रहा है। Description, indicates the flow of logic by connecting symbols. Symbols को कनेक्ट करके ये क्या इंडिकेट करता है, लॉजिक का या प्रोग्राम का फ्लो। ठीक है, सेकेंड है ओवल शेप, ठीक है, इस शेप का नाम है ओवल। ये टर्मिनल है, स्टॉप और स्टार्ट दोनों के लिए यूज़ होता है, ठीक है। जैसे हम बस स्टॉप होता है वैसे ही उसको टर्मिनल बोल सकते हैं। जहाँ से बैठ रहे हैं वो भी एक बस स्टॉप है और जहाँ पे उतर रहे हैं वो भी क्या है, एक बस स्टॉप है। तो दोनों टर्मिनल है। जैसे एक लाइन है तो उसके लाइन के दोनों एंड पॉइंट्स को क्या बोलते हैं हम, टर्मिनल। तो यहाँ पे स्टार्ट और स्टॉप जो दोनों प्रोसेस है वो टर्मिनल है और उसी को हम किससे दिखाएंगे, ओवल शेप से। It represents the start and end of a flow chart. Flow chart का स्टार्ट और एंड बताता है, ठीक है। अगला सिंबल है पैरेललोग्राम, ठीक है। पैरेललोग्राम बोलते हैं हम इसको क्योंकि ये दोनों लाइंस और ये दोनों लाइंस आपस में क्या है, पैरेलल है। ये किसके लिए यूज़ होता है, इसका पर्पस क्या है, इनपुट और आउटपुट के लिए। जब भी हम इनपुट आउटपुट करते हैं, जैसे हम प्रोग्राम में लिखते हैं स्कैन एफ और प्रिंट एफ इनपुट और आउटपुट के लिए, वैसे ही जब हम एल्गोरिदम में हम स्टेप्स लिखते हैं इनपुट आउटपुट के लिए तो उसको फ्लो चार्ट में कैसे दिखाएंगे, पैरेललोग्राम सिम्बॉल से, used for input and output operation. अगला सिम्बॉल है रेक्टेंगल, ठीक है। तो जब भी हम प्रोसेसिंग करेंगे तो वो किस सिंबल से दिखाएंगे, रेक्टेंगल सिंबल से। इस सिंबल के अंदर लिखेंगे, जो सिंबल्स हैं इनके अंदर लिखते हैं हम, ठीक है। इसके अंदर स्टार्ट स्टॉप लिखेंगे, इसके अंदर जो भी हमको इनपुट लेना है आउटपुट शो करना वो दिखें लिखेंगे, और इसके अंदर जो भी प्रोसेसिंग स्टेटमेंट है वो लिखेंगे। It is used for arithmetic operations and data manipulations, ठीक है। जो भी एरिथमेटिक ऑपरेशंस हुए या जो डाटा से रिलेटेड जो भी काम हो रहा है, ठीक है, जैसे हम डिक्लेयर कर रहे हैं या कुछ भी काम कर रहे हैं, इनपुट आउटपुट के अलावा जैसे भी जो भी काम हो रहा है, वो जो डाटा से रिलेटेड जो काम हो रहा है वो किसके अंदर आएंगे, रेक्टेंगल के अंदर। उसके बाद है डायमंड शेप, ठीक है। जब भी कंडीशंस वाली चीज़ आएगी, हाँ या ना वाला जब जवाब आएगा तो हम क्या यूज़ करेंगे, जब भी हमको कोई डिसीजन लेना होगा या तो एक पे जाओ या दूसरे पे जाओ, तब हम क्या यूज़ करेंगे, रेक्टेंगल सिंबल, ठीक है। यहाँ से दो और फ्लो लाइंस लिखेगी, यस और नो के लिए या ट्रू या फॉल्स के लिए। यस होगा तो वो फ्लो लाइन उस साइड जाएगी और नो होगा तो दूसरे साइड, जिधर भी हम लिखेंगे, ठीक है। तो ये डिसीजन के लिए यूज़ होता है। It is use for decision making between two और मोर अल्टरनेटिव्स। जब हमारे पास दो या दो से ज़्यादा ऑप्शंस है तो उनके बीच में डिसीजन लेने के लिए हम इस सिंबल का यूज़ करते हैं फ्लो चार्ट में। और लास्ट सिंबल है, छोटा सा एक सर्कल बनाते हैं हम, ठीक है, उसको बोलते थे कनेक्टर। जैसे ये पेज एंड हो रहा है यहाँ पे, अगर पीछे अगले पेज पे भी अगर हमको लिखना है और हमारा फ्लो चार्ट कंटिन्यू है तो हम एक सिंबल बना देंगे, फ्लो चार्ट बनाएंगे, एक सिंबल बनाएंगे और अगले पेज से फिर वापस से स्टार्टिंग कर देंगे, ठीक है। तो ये कनेक्टर है। अगर आपका जो फ्लो चार्ट है बहुत बड़ा है या एक से ज़्यादा पेज पे जा रहा है तो एक कनेक्टर लगाते हैं ताकि हमें पता चले कि आगे कंटिन्यू है, ठीक है। It is use to join different flow line spreads over more than one page. एक से ज़्यादा पेज में जो फ्लो लाइन स्प्रेड है उनको ज्वाइन करने के लिए क्या यूज़ करते हैं, कनेक्टर, ठीक है। तो ये सारे सिम्बॉल्स थे। अब एग्जाम्पल देखते हैं। जो हमने एल्गोरिदम में देखा था वही एग्जाम्पल हमने वहाँ पे देखा था, तीन नंबर को सम करा के सम डिस्प्ले करना, उसके लिए एल्गोरिदम लिखी थी। अब हम देख रहे हैं flow chart, draw flow chart to input three numbers and display the sum, ठीक है। फ्लो चार्ट एक से ज़्यादा भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पे इसी एक प्रॉब्लम के लिए दो बनाए हैं, केवल एक छोटा सा डिफरेंस है एक स्टेप का, उसको समझेंगे। पहले ये वाला देखते हैं।
ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट और स्टॉप तो आएगा ही हर में, उसमें जैसे एल्गोरिदम में आया था वैसे फ्लो चार्ट में आएगा स्टार्ट और स्टॉप। और हमने सिंबल में देखा स्टार्ट और स्टॉप दोनों टर्मिनल है, मतलब एंड पॉइंट से, और इनको ओवल शेप से दिखाएंगे। ठीक है, तो ओवल शेप में हम लिखेंगे स्टार्ट और लास्ट में स्टॉप। ठीक है, उसके बाद हमको तीन नंबर लेना है, मतलब इनपुट, और इनपुट के लिए यूज़ करेंगे हम पैरेललोग्राम, इनपुट और आउटपुट के लिए। ठीक है, तो स्टेटमेंट इसके अंदर लिख दिया हमने read num one, num two and num three, तीन वेरिएबल। ठीक है, उसके बाद इनको क्या करना है, सम करना है। सम करना है मतलब अरिथमेटिक ऑपरेशन है या डाटा पे काम हो रहा है तो वो प्रोसेसिंग होगी। ये प्रोसेसिंग हो रही है इसलिए कौन सा सिंबल में आया, रेक्टेंगल में। Sum equals to num one plus num two plus num three, sum हो गया। अब इसको डिस्प्ले करना, आउटपुट देना है, तो आउटपुट के लिए कौन सा सिंबल है, वापस यही वाला इनपुट आउटपुट के लिए पैरेललोग्राम, तो पैरेललोग्राम में हमने लिख दिया डिस्प्ले सम। ठीक है, ये पैरेललोग्राम सम डिस्प्ले हो गया, हमारा काम हो गया, हमने लास्ट में स्टॉप करा। ठीक है, अब एल्गोरिदम के हिसाब से देखें तो हमने पहले इसको डिक्लेयर कर रहा था, तो वो स्टेप भी हम लिख सकते हैं, हम सब कुछ लिख सकते हैं, सारी स्टेप्स लिख सकते हैं, फ्लो चार्ट बड़ा हो जाएगा। हमने सबसे पहले लिखा स्टार्ट, वही टर्मिनल ओवल शेप में। उसके बाद पहले हमने डिक्लेयर करे variables, declare variables num one, num two, num three and sum. ठीक है, अब ये कौन सा शेप है, रेक्टेंगल, क्योंकि डेटा के बारे में हम बता रहे हैं कि किस टाइप का डाटा है, ना तो इनपुट हो रहा है या आउटपुट हो रहा है, ना तो, ठीक है, तो इसलिए हमने पैरेललोग्राम नहीं बनाया है। ठीक है, तो प्रोसेसिंग के लिए भी और जब डाटा मैनिपुलेशंस वाली चीज़ें होती है तब भी कौन सा शेप यूज़ होगा, हमारा रेक्टेंगल शेप। ठीक है, या बॉक्स शेप भी बोल सकते हैं। उसके बाद हमको इनपुट लेना है, ठीक है, डिक्लेयर करा है, अब उनकी वैल्यू लेना है, इनपुट ले रहे हैं तो num one, num two, num three की वैल्यू ले रहे हैं, तो हमने लिख दिया read num one, num two and num three के इसमें पैरेललोग्राम में। उसके बाद इनको जोड़ना है तो हमने लिख दिया प्रोसेसिंग करनी है, अरिथमेटिक ऑपरेशन, तो sum equals to num one plus num two plus num three, इसको हमने लिखा रेक्टेंगल में, ठीक है, एक बॉक्स में। उसके बाद हमको आउटपुट दिखाना है, इनपुट आउटपुट के लिए पहले पैरेललोग्राम, तो हमने लिखा डिस्प्ले सम, किसमें, पैरेललोग्राम में। ठीक है, और हमारी प्रोसेस स्टॉप हो गई तो हमने लास्ट में लिखा स्टॉप ओवल शेप में। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल था हमारा फ्लो चार्ट का। तो हमने सेम एग्जाम्पल के लिए एल्गोरिदम में भी देखा था और ये फ्लो चार्ट में। Thank you.